Happy birthday to the superstar खिलाड़ी akshaykumar, जो खुद के स्टंट खुद करने वाले हैं, ना कि सोफे से कूदने के लिए भी जो कुछ छोटे बच्चे हैं, कुछ एक्टर लोग हैं, उसके लिए भी डमी यूज़ करना पड़ता है, बॉडी डबल यूज़ करना पड़ता है, कॉरपोरेट करना पड़ता है। फिर भी स्त्री टू जैसी मूवी, मूवी भी इनको पेलने लगती है इतने कांड करने के बाद भी। But at least real collection देना, फ्लॉप तो फ्लॉप, हिट तो हिट, एक्सेप्ट करना सच्चाई बहुत कम लोगों में जिगरा होता है जो akshaykumar में। एनीवे, <clears throat> आप बोलोगे मैं आउट ऑफ टॉपिक गया, नहीं, लेकिन बर्थडे तो उनका ही है ना, तो मैं आउट ऑफ टॉपिक नहीं गया। अब आते हैं भूत बंगला पे। बॉलीवुड हंगामे के सोर्स की तरफ से ये अपडेट आई है कि फिल्म का नाम भूत बंगला होने वाला है। मैं अभी दावे के साथ ये नहीं कह सकता, बट, uh, अब अनाउंसमेंट अभी, uh, होने के चांस है। मैं दिल से चाहता था कि इसमें करीना ना हो, अब पता नहीं है या नहीं, बट मैं चाहता था यार कीर्ति सुरेश वगैरह कुछ डिफरेंट एक जोड़ी होनी चाहिए जो मज़ा आ जाएगा। I hope so. पर अब अगर होती भी है तो हम थोड़ी ना बोल सकते कि यार अब वो है तो मत करो का मतलब सपोर्ट, ऐसा नहीं रहता है। बट यार वो दिल टूट जाएगा, क्योंकि मैं चाहता था कोई डिफरेंट। और जब मैंने वो आ, एक ये देखा था ना एक टाइम पे कि आलिया भट्ट भी है, कियारा भी है और कीर्ति सुरेश है और akshaykumar है, मतलब एक चार लोग होंगे और अलग-अलग टाइप का कुछ इस फिल्म में अलग ही लेवल का कुछ क्रेज है। और जब से कल परसों से तीन दिन से मैंने वो सुना है न्यूज़ की ये तीन एक्ट्रेसेस नहीं होगी <clears throat> और सिर्फ, अ, करीना का ही बा-, नाम सामने आया। मैं थोड़ा सा उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, बट मैं कोई डिफरेंट स्टोरी चाहता था, मतलब different actress Keerthy Suresh at least अगर एक ही होगी कोई तो मैं वो, वो चाहता था, थोड़ा डिफरेंट एंगल आता फिल्म का। एनीवेज, बट बहुत खुश हूँ मैं कि आज ये फिल्म का अनाउंसमेंट। आ, जो लोग पूछ रहे भाई अप्रोक्स बोल सकता हूँ भाई, ऐसा उन लोगों ने टाइमिंग नहीं दिया है। बालाजी टेलीफिल्म्स की ये फिल्म है, I think अगर मैं सही हूँ तो प्रियदर्शन की ये फिल्म है। अक्षय प्रियदर्शन वापस बहुत सालों बाद, I think, uh, we can say that, and <clears throat> धमाका होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। ग्यारह बजे इसकी अब अनाउंसमेंट का एक ANNOUNCEMENT POSTER बोलो या अनाउंसमेंट का एक न्यूज़ आ जाएगा। रिलीज डेट प्रॉपरली, अ, उस पोस्टर में होगा या नहीं मुझे डाउट है, हो सकता है, बट रिलीज डेट, अ, के लिए टाइम होगा उस फिल्म के, मुझे लगता नहीं। ये तो खाली अनाउंसमेंट हो रही है, शूटिंग एंड ऑल बाकी, तो मुझे एक डाउट है कि रिलीज डेट का पोस्टर आएगा या नहीं। बस अनाउंसमेंट हो जाएगी, शायद अक्षय सर का भी, आ, पिक्चर आ जाएगा मे बी, FIRST LOOK वगैरह, बट आ, सच्चे दिल से अगर बोलूँ ना, मुझे लगता नहीं FIRST LOOK भी आएगा, सिर्फ एक पोस्टर आएगा मे बी कि रिलीज डेट, आ, Approx confirm release date नहीं होगी उसमें, ऐसा देखने को मिल सकता है, बट मज़ा तो आने वाला है। एक्साइटमेंट लेवल इसीलिए ज़्यादा है कि कुछ डिफरेंट है, वो समझ में आता है। वो जो टॉपिक है हॉरर कॉमेडी, ये भाई जेनर हमेशा चलते आया है। बॉलीवुड को वक्त लग, लगा समझने में कि अगर जब बॉयकॉट बॉलीवुड भी अगर चल रहा था तो हॉरर कॉमेडी फिल्में चलती थी, तो यही है। और अगर आपकी फिल्में बाय चांस अगर नहीं भी चल रही हो तो हॉरर कॉमेडी एक ऐसा जेनर है जो हमेशा सक्सेसफुल होता है, क्योंकि लोग क्यूरियस होते हैं कि यार हॉरर भी है कॉमेडी भी है, एक अलग ही उसका स्वैग बोलो या हाई बोलो निकल जाता है। सो मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। और एकता कपूर बालाजी टेलीफिल्म्स की ये फिल्म है, इसका मतलब यह इसमें सॉन्ग्स भी शायद अच्छे होने वाले हैं कुछ। तो भाई अगर भूत बंगला सच में इस फिल्म का नाम है तो यार मज़ा तो आने वाला है यार, आप मानो ना मानो। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। 11 बजे अप्रॉक्स, कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ मैं, रिलीज टाइम शायद 11 बजे ही है। अपडेट देता रहूँगा। And once again happy birthday Akshay Kumar sir, take care.